दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SAURABH ACADEMY पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं UGC NET Exam me tukka kaise lagaye जाए। यदि आप पेपर वन की बात करें या पेपर टू की बात करें तो कुछ क्वेश्चंस वहाँ पर ऐसे होते हैं जिसमें आप आसानी से तुक्का लगा सकते हैं और अपने आंसर को करेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, चैनल पे अगर यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों नंबर वन की। तो उसमें है आपका आइडेंटिफाई कीवर्ड्स। तो दोस्तों क्वेश्चंस में आपको आ, कुछ ऐसे कीवर्ड्स दिए जाते हैं, तो उसको आपको क्या करना है, उनको ऑप्शंस में आंसर्स में आपको सर्च करना है, या उसके आसपास का जो साइनोनिम्स वगैरह है तो उसको सर्च करना है और उसी डायरेक्शन में आपको जो है अपने आंसर को सिलेक्ट करना है। तो जितने भी मैं यहाँ पर आपको पॉइंट्स बता रहा हूँ उसके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उसकी हेल्प से मैं आपको एक एग्जांपल भी दूंगा किस प्रकार से आपको सॉल्व करना है। और अभी आप थोड़ा सा समय बने रहिए वीडियो पे, मैं आपको आने वाले समय में बताने वाला हूँ, मतलब इसी वीडियो में आपको बताऊंगा थोड़े समय के बाद। पहले हम देख लेते हैं वो कौन-कौन सी टिप्स हैं एंड ट्रिक्स हैं जिसके मदद से हम आसानी से NET Exam में आसानी से तुक्का लगा सकते हैं। और उसके बाद है दोस्तों एलिमिनेशन मेथड। तो एलिमिनेशन मेथड में दोस्तों आपको, आपको सबसे पहले उन सभी ऑप्शंस को एलिमिनेट करना होता है जो आपके आंसर के मुताबिक नहीं है या आपको जो लगता है आपके आंसर के अनुसार नहीं है। इसका भी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसके अनुसार हम देखेंगे। तीसरे नंबर पर है दोस्तों सिलेक्शन मेथड। जिस प्रकार से एलिमिनेशन मेथड है जिसमें हम एलिमिनेट करते हैं ऑप्शंस को, हम ख़त्म करते हैं ऑप्शंस को, उसी प्रकार से हम सिलेक्शन मेथड में आंसर को जो है सिलेक्ट करते हैं कि कौन-कौन से जो ऑप्शन है वहाँ पर होने चाहिए, उनकी हम लिस्ट तैयार करते हैं और उसके बेसिस पे हमने जो करेक्ट ऑप्शंस हैं, करेक्ट आंसर है, उस पर हम पहुँचते हैं। और तीसरे नंबर पे हमने बात की सिलेक्शन मेथड की। चौथे नंबर पे दोस्तों ऑल ऑफ द अबव। तो NET Exam में या किसी भी एग्जाम में ऑल ऑफ द अबव के जो चांसेस होते हैं दोस्तों नाइन्टी परसेंट केसेस में ऑल ऑफ द अबव जो है वो करेक्ट आंसर होता है। पाँचवें नंबर पर है दोस्तों असर्शन रीजन। असर्शन रीजन का दोस्तों जो क्वेश्चन होता है उसमें जो मैक्सिमम जो स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी होती है आपकी वो both are correct and reason correctly explain the assertion, तो दोनों ही करेक्ट होते हैं और असर्शन रीजन को करेक्टली एक्सप्लेन भी करता है। और इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों छठे नंबर पे हमारा है मैच द फॉलोइंग क्वेश्चंस। तो मैच द फॉलोइंग क्वेश्चंस में दोस्तों आप ट्राई कीजिए, वहाँ पे आपको चार या पांच ऑप्शन दिए जाते हैं, तो पांच या चार ऑप्शन जब भी आपको दिए जाएंगे तो आप ट्राई कीजिए एक, दो या तीन या जितने हो सके आप पहले जो है उनको करेक्टली मैच कर लीजिए जो आपको आते हैं, और उसके बाद जो है आप उन जो पेयर आपने बनाए हैं एक या दो को के उसके हिसाब से आप जो है अपने ऑप्शंस को सर्च कीजिए। ऑप्शन में अगर यदि आपको जो आपने सेलेक्ट किया है जिसमें आप हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपका ये पेयर जो है होना चाहिए, उसके हिसाब से अगर आपको आंसर मिलता है ऑप्शन के अंदर तो आप बेझिझक उस ऑप्शन को मार्क कर दीजिए। अब दोस्तों बात करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की हेल्प से कि हम इस प्रकार के जो क्वेश्चन हैं उनको तुक्के कैसे हम लगा सकते हैं। तो सबसे पहले बात करें दोस्तों आइडेंटिफाई कीवर्ड्स। तो जैसे मैंने आपको टिप नंबर वन में बताया था कि कीवर्ड को आइडेंटिफाई हमें करना है, तो उसको हमें कैसे सॉल्व करना है उसका एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो देख लेते हैं दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, Data research take the form of words और पिक्चर्स विद द रिसर्चर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो रिसर्चर है उसके वर्ड्स और पिक्चर, यानी जो वो, अ, सोचता है, समझता है, जो वो लिखता है, उसके हिसाब से जो है अनुसंधान जो है उसको मुख्य साधन के रूप में देखता है। तो उसमें क्या हो सकता है दोस्तों, पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशंस। तो कीवर्ड जो है हमारा दोस्तों ऑब्जर्वेशन आ गया, क्योंकि यहाँ पर वर्ड्स और पिक्चर जो है विथ द रिसर्चर, यहाँ पर विथ द रिसर्चर है वर्ड्स एंड पिक्चर। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन बेस्ड स्टडीज़ आप इसको बोलेंगे। तो आप देख लीजिए कीवर्ड यहाँ पे मिल गया आपको, और इस हिसाब से आप जो है अपने करेक्ट ऑप्शन पे आंसर पे पहुँच गए। और इसके बाद भी आप बात करें दूसरे एग्जाम्पल की दोस्तों, एलिमिनेशन मेथड की। तो एलिमिनेशन मेथड आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे ये क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है 2022 का, जो जून 2021 और, अ, दिसंबर 2021 और जून 2022 जो साइकिल हुआ था उसका ये क्वेश्चन है। तो इसमें देख सकते हैं दोस्तों, which of the following are essential for good governance of college colleges and universities. तो महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों के उत्तम शासन हेतु निम्नलिखित में से कौन से आवश्यक हैं? तो आपको एलिमिनेट करना है दोस्तों लीगल ऑटोनॉमी। आप देख सकते हैं दोस्तों लीगल ऑटोनॉमी जो है वो कॉलेज के लिए कहीं भी किसी भी मायने में मायने नहीं रखती है, जबकि एकेडमिक, फाइनेंशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव जो ऑटोनॉमी है वो वहाँ पर होनी चाहिए। तो आप देख लीजिए आपको एलिमिनेट करना है लीगल ऑटोनॉमी, यानी ऑप्शन बी को आपको यहाँ से एलिमिनेट करना है। तो आप अपने ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन में आप देख सकते हैं दोस्तों बी यहाँ पर है तो ये नहीं हो सकता, बी यहाँ पर है ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता, बी यहाँ पर है ये भी नहीं हो सकता ऑप्शन। तो ऑप्शन हमारे पास करेक्ट बचा एक अकेला, जो जिसमें बी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों कितनी आसानी से, यदि आपने प्रश्न को नहीं देखा है, पहली बार प्रश्न आपके सामने आया है, नया प्रश्न है, तो आपको उस, उसको आसानी से हल कर सकते हैं। अब बात करें सिलेक्शन मेथड की, अभी तो हमने बात की इलेक्शन, एलिमिनेशन मेथड की, अब बात करें सिलेक्शन मेथड की। तो इसमें ये प्रश्न है, आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, इसको जूम आउट कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं wow why do we communicate, संचार की आवश्यकता क्यों होती है। तो सबसे पहले बात करें दोस्तों सोशल इंटरेक्शन, इंटरेक्शंस के लिए होती है, बिल्कुल होती है, ये हमारा पॉइंट होना चाहिए। उसके बाद करें बात बात करें फॉर हैप्पीनेस सेक, तो ये भी हो सकता है, लेकिन हम इसको हम छोड़ देते हैं। For messages to be understood, बिल्कुल जिस पे आप 100% श्योर हैं, जो ऑप्शन आपके 100% श्योर होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, उसको आपको एलिमिनेशन और सिलेक्शन मेथड में देखना है। तो ए और सी हमको मिल गया, तो ए और सी इसमें है, ये ऑप्शन हो सकता है हमारा, और ऑप्शन सी हो सकता है। आप बात करें डी की, फॉर शेयरिंग ऑफ एक्सपीरियंस, बिल्कुल एक्सपीरियंस को शेयर करने के लिए कम्युनिकेशन की जरूरत होती है। फॉर प्रोटेक्शन ऑफ ट्रेडिशंस, अब आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो है आपका फॉर प्रोटेक्शन ऑफ ट्रेडिशंस, परंपराओं के संरक्षण हेतु हमें कम्युनिकेशन की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये यहाँ से हम इस क्वेश्चन को भी, यहाँ से इस ऑप्शन को भी एलिमिनेट कर सकते हैं, या फिर ऊपर के जो ऑप्शन है इनको हम सिलेक्ट कर सकते हैं आसानी से। इस प्रकार से हम उत्तर पहुँच जाएंगे। हमारा ए होना चाहिए, सी होना चाहिए और डी होना चाहिए। और इस प्रकार से आप देख लीजिए ए सी डी जो है ऑप्शन नंबर सी में है, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये हो गया सिलेक्शन मेथड। आप बात करते हैं दोस्तों मैच द फॉलोइंग क्वेश्चंस की। मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन में आप देख सकते हैं दोस्तों मास कम्युनिकेशन आपको पता है फॉर मैकेनिकल मैसेज ट्रांसमिशन, मशीनी संदेश संप्रेषण होते हुए। इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन है, ग्रुप कम्युनिकेशन है और इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन है। तो क्लासरूम देख सकते हैं, सबसे अच्छा जो आपका ऑप्शन है यहाँ पर आप देख लीजिए कहाँ पे आप रिलेट कर पाएंगे। तो मास कम्युनिकेशन देख लीजिए, वो बड़ी ऑडियंस में होता है, उसमें इंस्टेंट फीडबैक नहीं होती है। तो इस प्रकार से हम अपना ए को है चार से मिला सकते हैं आसानी से। तो ए चार देख लीजिए कहाँ पर है, ए का चार जो है ऑप्शन नंबर ए में है, तो यहीं पर हमारा जो आंसर है ख़त्म हो जाता है। आंसर यहाँ पे करेक्ट हम ऑप्शन पे पहुँच चुके हैं, हमारा आंसर यहाँ पे मिल चुका है हमें। और बाकी को कंफर्म करने के लिए देख सकते हैं इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन, तो इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन देख सकते हैं for communication with one self. तो इंट्रापर्सन जो, इंट्रापर्सनल जो होता है वो अपने खुद के साथ होता है, वो वन सेल्फ होता है। तो आप उसको यहाँ से आसानी देख सकते हैं। आप मास कम्युनिकेशन से भी देख सकते हैं, इंटरपर्सनल से भी, ग्रुप कम्युनिकेशन से भी और इंटरपर्सनल से भी, जहाँ से भी आपको, अ, ठीक लगे, जो आपको अच्छे से कंफर्म है कि आप यहाँ पे श्योर हैं हंड्रेड परसेंट कि ये इसका होना चाहिए मैच, तो आप वहाँ से उसको जो है सॉल्व कर सकते हैं। तो देखा दोस्तों आपने, इस प्रकार से हम जो है नेट की परीक्षा में या किसी भी एग्जाम में एलिमिनेशन मेथड, सिलेक्शन मेथड और identify buying keywords, all of the above, assertion reason, match the following type के जो क्वेश्चंस इसमें आते हैं नेट में या सेट किसी भी एग्जाम में, तो आप उनको किस कैसे आसानी से हल कर सकते हैं। तो दोस्तों चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।